ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन स्टडी में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आपने थर्ड क्लास की ईवीएस के लेसन वन की वीडियो में जाना है कि अलग अलग जानवर अलग अलग हरकतें करते हैं और अलग अलग आवाज़ें भी निकालते हैं। आपने कुछ जानवरों की आवाज़ों और मूवमेंट या हरकतों की नकल भी या कॉपी भी की होगी। जानवरों के चलने का ढंग भी अलग अलग होता है। आपको इस वीडियो में जानवरों के चलने के ढंग के बारे में कुछ जानकारी देने जा रहा हूँ। तो आप तैयार हैं? चलो शुरू करते हैं। आप थर्ड क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास के पेज नंबर तीन को ओपन करें। आप इस पेज को अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। Different animals move in different ways to go from one place to another. एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए अलग अलग जानवरों का अलग अलग तरीका होता है। Some animals walk, some crawl, some fly and some swim. कुछ चलते हैं तो कुछ रेंगते हैं, कुछ उड़ते हैं तो कुछ तैरते हैं। For this some animals use their feet, some use their wings, some animals even take the help of their tail. इसके लिए कुछ पैरों की मदद लेते हैं तो कुछ पंखों की, कुछ तो पूंछ का सहारा भी लेते हैं। आपने जाना कि कुछ जानवर रेंगते हैं या क्रॉल करते हैं। जिन जानवरों के पैर, फीट या विंग्स पंख नहीं होते वो क्रॉल करते हैं। जिन एनिमल्स के पंख होते हैं वो उड़ते हैं और जिनके पैर या फीट होते हैं वो चलते हैं। You must have seen many animals too, write which of them. तुमने भी बहुत सारे जानवर देखे होंगे, उनमें से कौन कौन से जानवर कैन फ्लाई उड़ते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये जो पिक्चर दिख रही है ये क्रो की है, यानी कौवे की। आपने इसे देखा है, ये उड़ता है। अब इस पिक्चर को देखें ध्यान से, इसको भी आपने देख रखा है। ये है पैरट, इसके पंख होते हैं और ये फ्लाई या उड़ सकता है। अब इस तीसरी पिक्चर को ध्यान से देखें, ये क्या है? स्पैरो यानी चिड़िया। इसके भी पंख होते हैं और ये उड़ सकती है। तो आपने देखा क्रो, यानी कौआ, पैरेट यानी तोता, स्पैरो यानी चिड़िया उड़ते हैं। Can crawl जो रेंगते हैं। तो रेंगने वालों में आप अपनी स्क्रीन पर देखें, सबसे पहले स्नेक यानी सांप, सांप रेंगता है। ये जो पिक्चर अभी आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रही है, ये स्नेल की है, इसको घोंघा बोलते हैं। ये बरसातों में, रेनी सीजन में आपको दिखाई देगा, ये भी रेंगता है। अगली पिक्चर आपकी स्क्रीन पर जो है ये है अर्थवॉर्म की, केंचुए की। ये भी आपको बरसातों में दिखाई देता है और अर्थवॉर्म भी रेंगता है। तो आपने जाना स्नेक यानी सांप रेंगता है, स्नेल यानी घोंघा और अर्थवॉर्म यानी केंचुआ ये रेंगते हैं। Can walk चलते हैं। आपने चलने वाले बहुत सारे एनिमल्स देख रखे होंगे। अपनी स्क्रीन पर देखें, ये पिक्चर कैट यानी बिल्ली की है। बिल्ली के पाँव होते हैं और ये चलती है। नेक्स्ट पिक्चर है डॉग की यानी कुत्ता, ये भी चलता है, इसके भी पाँव होते हैं और आपने इसको ज़रूर देखा होगा। नेक्स्ट पिक्चर है काउ यानी गाय। तो आपने गाय को देख रखा है, गाय चलती है, इसके फीट यानी पैर होते हैं। पहली पिक है कैट यानी बिल्ली की, दूसरी डॉग यानी कुत्ता, तीसरी काउ यानी गाय, ये सभी चलते हैं। Can hop जो फुदकते हैं। तो क्या आप ऐसे कुछ एनिमल्स के नाम जानते हो जो फुदकते हैं? आपकी स्क्रीन पर ये जो पिक्चर या चित्र दिखाई दे रहा है, ये कंगारू का है और ये फुदकता है। नेक्स्ट पिक्चर जो आपकी स्क्रीन पर दिख रही है, ये है ग्रास हॉपर या टिड्डे की, जो कि बरसातों में आपने देखा होगा, ये भी फुदकता है। अगली पिक्चर रैबिट या खरगोश की है, ये आपने देख रखा होगा, खरगोश भी फुदकता है। तो पहली पिक्चर कंगारू और दूसरी ग्रास हॉपर या टिड्डा, तीसरी रैबिट या खरगोश, ये तीनों फुदकते हैं। Have wings, पंख वाले। आपने पंखों वाले या विंग्स वाले बहुत सारे एनिमल्स देखे होंगे। ये जो आपकी स्क्रीन पर पिक दिखाई दे रही है, ये है पिजन की यानी कबूतर की। कबूतर के पंख होते हैं। आपकी स्क्रीन पर अगली पिक है पीकॉक यानी मोर की।
मोर के बहुत सुंदर सुंदर पंख होते हैं। नेक्स्ट पिक्चर है क्रो की। आप इसे पहचानते हो। क्रो यानी कौआ, कौए के भी पंख होते हैं। पहली पिक्चर पिजन यानी कबूतर, दूसरी पीकॉक यानी मोर, तीसरी क्रो यानी कौआ। इन सब के विंग्स या पंख होते हैं। Have feet पैर वाले। फीट वाले या पैरों वाले आपने बहुत सारे एनिमल्स देखे हैं। आपकी स्क्रीन पर ये जो पिक दिख रही है, आप इसे पहचानते हैं, ये है काउ यानी गाय की। तो काउ के पैर या फीट होते हैं। नेक्स्ट पिक्चर है कैट की, कैट के भी फीट होते हैं। अगली पिक्चर है डॉग यानी कुत्ते की। तो डॉग के भी पैर होते हैं। पहली पिक काउ यानी गाय, दूसरी कैट यानी बिल्ली, तीसरी डॉग यानी कुत्ता, इन सब के पैर होते हैं। Have a tell, पूंछ वाले। आपने टेल या पूंछ वाले एनिमल्स भी देख रखे होंगे। इस चित्र को आप जरूर पहचानते होंगे, यह है मंकी या बंदर। इसकी लंबी सी टेल होती है। ये पिक्चर है रैट यानी चूहे की। इसे भी आपने देख रखा होगा, इसकी भी पूंछ या टेल होती है। अगली पिक्चर है बफलो यानी भैंस की। इसकी भी पूंछ होती है और आपने भैंस को देख रखा होगा। तो पहली पिक है मंकी यानी बंदर की, दूसरी रैट चूहा, तीसरी बफलो यानी भैंस, इनकी पूंछ होती है। आपने अभी तक उड़ने वाले, रेंगने वाले, चलने वाले, फुदकने वाले और पंख वाले, पैर वाले और पूंछ वाले एनिमल्स के बारे में जाना। मुझे उम्मीद है कि आप इन जानवरों को पहचान पाओगे। Animals live in different places. जानवर अलग-अलग जगह रहते हैं। Some animals live in the trees, some in water. कुछ पेड़ पर रहते हैं तो कुछ पानी में। Some live on land. कुछ ज़मीन पर रहते हैं। Some live under the ground. कुछ ज़मीन के नीचे रहते हैं। And some fly in the sky. कुछ आकाश में उड़ते हैं। Some animals even live in our houses. कुछ तो हमारे घरों में भी रहते हैं।
अभी तक आपने इस वीडियो में जाना कि जानवरों के चलने का ढंग अलग-अलग होता है। कुछ चलते हैं, कुछ रेंगते हैं, कुछ उड़ते हैं तो कुछ तैरते हैं। कुछ जानवरों के फीट यानी पैर होते हैं, कुछ के विंग्स यानी पंख होते हैं तो कुछ की लंबी टेल यानी पूंछ होती है। इसी तरह से जानवर अलग-अलग जगह रहते हैं। आपको टेल वाले यानी पूंछ वाले किसी जानवर की एक सुंदर सी पिक बनानी है और उसे अपने क्लास टीचर को व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करना है। इस वीडियो में इतना ही। आगे की जानकारी अगली वीडियो यानी पार्ट थ्री में दी जाएगी। Have a nice day.